हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और निबंध लेखन की बीईओ के मेंस की प्रक्रिया में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आपको अगर ये सेशन पसंद आते हैं तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर किया करिए। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है वे लोग बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। आज हम लोग का विषय है निबंध लेखन का इम्यून सिस्टम। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, आज हम लोग यहाँ पर इम्यून सिस्टम को देखेंगे और इसके बारे में महत्वपूर्ण जो जानकारियां हैं उसको समझने का प्रयास करेंगे और कैसे निबंध लेखन में इसका प्रयोग शब्दों के साथ किया जा सकता है उसके बारे में समझने का प्रयास करेंगे। इम्यून सिस्टम को दोस्तों हम लोग प्रतिरक्षा प्रणाली बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षा प्रणाली। और ये प्रतिरक्षा प्रणाली हमारे शरीर में किस प्रकार से योगदान करती है, इसको ध्यान में रखते हुए और इसे बढ़ाने, बचाने और इसका शरीर में योगदान, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोग इस विषय को यहाँ पर पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर शुरुआत करते हैं, देखते हैं किस प्रकार से ये जो इम्यून सिस्टम है वो काम करता है और क्या महत्वपूर्ण इसके बिंदु हैं। देखिए, इम्यून सिस्टम की अगर हम बात करें तो ये बड़ी अजीब सी चीज़ है हमारे शरीर में, एक विशेष प्रकार की जैविक प्रक्रिया है जो कहीं ना कहीं हमारे शरीर को जीवित होने का एहसास कराती है। वास्तविक रूप में अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं जीवन जो है वो इस पर पूरी तरीके से टिका होता है। हमारे शरीर में कहाँ-कहाँ किस-किस प्रकार की सूक्ष्म से सूक्ष्म चीज़ें मौजूद हैं, इन सब की जानकारी जिस तंत्र को हमारे शरीर में होती है उसे हम प्रतिरक्षा प्रणाली कह सकते हैं। माने आप इसको ऐसे समझिए कि अगर हमारे शरीर के अंदर, अगर हमारे शरीर में कोई बाहरी तत्व आकर के एंटर करे जो कि हमारे शरीर का हिस्सा नहीं है, तो सबसे पहले जो अलर्ट हो रहा है हमारे शरीर में वो इम्यून सिस्टम ही है। वो इम्यून सिस्टम ये देख रहा है, इम्यून तंत्र यानी प्रतिरक्षा प्रणाली हमारा ये भाग देख रही है कि जो चीज़ बाहर से शरीर में प्रवेश कर रही है, क्या वो हमारे इस स्ट्रक्चर को, इस मेरे स्ट्रक्चर को कहीं डिस्ट्रॉय तो नहीं कर सकती है। और अगर ऐसा है तो उस प्रवेश करने वाले वस्तु को नष्ट करने में सबसे पहला वार जिसका होता है वो ही होता है इम्यून सिस्टम।
तो आप सोचिए, ये एक प्रकार की कोडिंग इनकोडिंग प्रणाली है जो हमारे शरीर में ईश्वर ने जो है मौजूद करके रखी है, जिससे हमारा शरीर स्वयं अपनी रक्षा कर सकता है। सोचिए, हम दिन भर अपने शरीर को भूल चुके होते हैं, हमें मालूम ही नहीं होता कि हमारे साथ हमारा शरीर भी है, लेकिन जिसे ये मालूम होता है वही है इम्यून सिस्टम। आपको बेफिक्र घूमने की जो आज़ादी कहीं ना कहीं ये इम्यून सिस्टम से ही मिलती है। अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपको इम्यून सिस्टम से ही आज़ादी मिलती है। और इस प्रकार की आज़ादी को बनाए रखने के लिए हमको अपने प्रतिरक्षा प्रणाली को बहुत ज़्यादा मजबूत करना पड़ेगा, ये बात आपको माननी ही होगी। समझ पा रहे हैं आप हमारी बात ये नहीं? इसको हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे मैं एक एग्जाम्पल आपके सामने रखता हूं। बाय द वे, आप लोगों ने बिल्कुल कंप्यूटर की प्रणाली को समझा, सुना हो, देखा और जाना होगा। कंप्यूटर कैसे काम करता है। अगर हम कंप्यूटर यानी कि संगणक की बात करते हैं, इसको हिंदी में संगणक कहते हैं, हाँ माफ कीजिएगा, संगणक। अगर आप इसको संगणक को या कंप्यूटर को अगर देखते हैं तो आपको मालूम है कि इसमें एक विशेष प्रकार का आ, आ, सूचना कोडिफाई करने के लिए एक तत्व मौजूद करवाया जाता है, आप लोगों के सिस्टम में भी होगा, जिसे हम लोग कहते हैं एंटीवायरस। क्या बोलते हैं इसको? एंटीवायरस। आप लोगों के, सभी लोगों के सिस्टम में ये एंटीवायरस की मौजूदगी रहती है। अब जो कंप्यूटर है वो जो काम कर रहा है भली भांति अच्छी तरीके से, उसमें मान लेते हैं कि आपने एक यूएसबी लगाया, आपने एक पेन ड्राइव लगाई उसमें, और जैसे ही यूएसबी या पेन ड्राइव आप कंप्यूटर में लगाते हैं, वो बाहरी तत्व है, वो कंप्यूटर का हिस्सा नहीं है। वो जैसे ही कंप्यूटर में इंसर्ट होता है, कंप्यूटर का जो एंटीवायरस है वो एक्टिव हो जाता है, तुरंत एक्टिव हो जाता है। और तुरंत एक्टिव होकर के आइडेंटिटी करने का प्रयास करता है, उसको पहचानने का प्रयास करता है कि कौन आया है और क्या साथ में लाया है। और अगर उसे जैसे ही पता चलता है कि इसके साथ में किसी प्रकार का वायरस है या कोई दूसरा वाल, क्या नाम है, मॉलवेयर है, तो उसे तुरंत पॉइंट आउट करके उसे एंटर करने से रोकता है और महाशय पेन ड्राइव को ये आदेश देता है कि पहले अपने आप को स्कैन कराओ। जैसे आप आजकल अगर कहीं दिखाने जाइए सर्दी जुकाम बुखार के लिए, तो डॉक्टर के पास आप जैसे ही आते हैं, नॉर्मल मरीज को तो वो देखता है, पर जैसे ही कोई मरीज उसके पास ऐसा आता है, वो कहता है कि साहब हमको तीन दिन से बुखार आ रहा है। डॉक्टर कहता है सबसे पहले टेस्टिंग कराओ, किसकी? कोविड की।
तो ठीक उसी प्रकार से ये एंटीवायरस भी कहता है कि बाकी बातें बाद में होंगी, पहले स्कैनिंग होगी तुम्हारी कि तुम अपने साथ लाए क्या हो, लग रहा कुछ गड़बड़ लाए हो, उसकी स्कैनिंग करनी पड़ेगी। और जैसे ही आप क्लिक करते हैं स्कैन करने पर, पूरा काम रोक करके सबसे पहले स्कैनिंग शुरू होती है और स्कैनिंग खत्म होते ही आपको बता दिया जाता है कि ये ये समस्या इसमें थी, इसको ऐसे ऐसे शॉर्ट करना है, आप उसकी दवा देते हैं, तुरंत वो किल हो जाता है। तो जो एंटीवायरस है, जो कंप्यूटर में एंटीवायरस है, यही मानव शरीर का, मानव शरीर में अगर यही चीज हो जाए तो मानव शरीर में इसी एंटीवायरस को ही हम इम्यून सिस्टम कहेंगे। इसी को हम लोग क्या कहेंगे? इम्यून सिस्टम कहेंगे। ध्यान रखना, जो कंप्यूटर में एंटीवायरस है वही मानव का इम्यून सिस्टम है। याद रखेंगे कि नहीं याद रखेंगे? ध्यान रखना इन चीजों को, बहुत जरूरी है। तो देखिए, अगर हम इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है कम, कंप्यूटर में एंटीवायरस जो होता है वही मनुष्य के शरीर में इम्यून सिस्टम होता है। यही मैंने आपको समझाने का अभी अभी प्रयास किया है कि एंटीवायरस और इम्यूनिटी में किस प्रकार का रिलेशन है, जिससे आप समझ सकें और इस तरीके की भाषा का, इस तरीके के उदाहरण का आप लेखन में प्रयोग कर सकते हैं। इसीलिए मैंने उदाहरण भी लिया है और आपको बताने के लिए बताने के लिए यहाँ पे मतलब आपका टाइम पास नहीं हो रहा है, आप इसको समझिए कि इस तरीके से आप अपनी बात को समर्थित कर सकते हैं अच्छी तरीके से। विषाणुओं के बारे में 1890 में खोज हुई थी और लिखा हुआ है किंतु ये अगणित युगों से अस्तित्व में है। क्या 1880 में जब खोज हुई है विषाणुओं की यानी वायरस की, क्या तभी से वायरस है संसार में? नहीं, ये स्टेटमेंट बताना चाहता है कि इससे कई वर्षों पहले से हैं, पहले से अस्तित्व में था, पहले से मालूम था मनुष्य को, कहीं ना कहीं जानकारी थी कि ये पहले से है, लेकिन हम उसे समझ नहीं पाते थे। तो ये जो वायरस वगैरह होते हैं ये किसी जीवित व्यक्ति की तलाश करते हैं। क्यों? क्योंकि यही जीवित व्यक्ति जो है वो उसका घर बनेगा, वो अपने आप को सरवाइव करने के लिए आपके शरीर में प्रवेश करता है। यहां एक बात और ध्यान रखनी है कि वायरस कोई जानबूझ करके आपके शरीर का विरोध नहीं करता है, आपके शरीर का नुकसान नहीं करता है। वायरस तो सिर्फ ऐसी जगहों पर रहने जाने, जैसे हम लोग हैं ना, हम लोग प्रकृति के वायरस हैं, हम प्रकृति को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते हैं, हम तो सिर्फ रहना चाहते हैं, लेकिन हमारे रहने से ही प्रकृति का नुकसान हो जाता है, हमारे रहने से ही प्रकृति का नुकसान होता है। हम तो सिर्फ सड़क पे तेज चलना चाहते हैं, उसके लिए हम गाड़ी का प्रयोग करते हैं, धुएं निकलते हैं उससे, उससे प्रकृति का नुकसान हो जाता है। हम प्रकृति के लिए वायरस हैं। उसी प्रकार से वायरस भी हमारे शरीर में रहना चाहता है, लेकिन विरोधाभास यहाँ पर यह है कि विषाणु के संक्रमण से हमारी मृत्यु तक हो जाती है। विषाणु हमें मारना नहीं चाहता है, लेकिन वो हमारे शरीर में प्रवेश करके रहना चाहता है और उसके रहने से ही हमें दिक्कत हो जाती है और हमारा शरीर जो है वो इन्फेक्टेड हो जाता है और धीरे-धीरे हम बीमार पड़ जाते हैं।
अब यहाँ पर एक पॉइंट है, यहाँ पर एक डेटा आपके सामने मैं रख रहा हूँ, और वो ये है कि एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है सिद्धार्थ मुखर्जी। सिद्धार्थ मुखर्जी ने जी ने एक लेख लिखा है और ये बहुत ही फेमस व्यक्ति हैं। कैंसर पर इन्होंने किताब लिखी है, द एम्परर ऑफ मेलोडीज। इसके लिए इन्हें पुलित्जर पुरस्कार भी मिला था। और इन्होंने अपने लेख में दो पॉइंट लिखे हुए हैं और उन दो पॉइंट को जरा यहाँ समझने का प्रयास करिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण ये दो पॉइंट हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण दो पॉइंट हैं। और आपको इससे पहले मैं एक बात बता दूं कि एक रोग है जिसका नाम है चेचक। चेचक नाम सुना होगा, चेचक रोग। जब संसार में चेचक का वैक्सीन नहीं बना था, ध्यान रखना, जब संसार में चेचक का वैक्सीनेशन नहीं था या वैक्सीन नहीं बनी थी, उस समय कुछ विशेष वर्ग के लोग थे। गंगा नदी के किनारे की अगर हम बात करें तो गंगा नदी का जो दोआब रीजन है वहां पे कुछ घुमंतु साधु संत थे, उन्होंने चेचक का वैक्सीन खोजा हुआ था। लेकिन साधु संतों की कई की गई खोजों को आजकल हम लोग प्रमाणित कहाँ मानते हैं। वैसे तो ऋग्वेद, यजुर्वेद और तमाम प्रकार के जो धार्मिक ग्रंथ हैं उनमें लिखी गई चीज़ें जो हैं वो तमाम प्रकार से साइंटिफिक भी हैं, परंतु उनमें लिखी गई बातों को हम धार्मिक मानते हैं, साइंटिफिक नहीं मानते हैं। तो वैक्सीन की खोज करी कुछ साधु संतों ने जो गंगा नदी के किनारे तटों पर यायावर के रूप में टहला करते थे, घुमंतु वगैरह हुआ करते थे, वो चेचक से बचने का तरीका खोज लिया था उन्होंने। और उन्होंने चेचक से बचने का तरीका क्या खोजा था कि जो चेचक के रोगी होते थे, रोगी, तो उनमें में से कुछ की तो डेथ हो जाती थी, लेकिन जो रोगी बच जाते थे, जो रोगी बच जाते थे, उस बचे हुए रोगी को जीवन में दोबारा कभी चेचक नहीं होता। एक बार जो रोगी जो है चेचक के रोग से बच गया, जल्दी हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहा सकता, लेकिन बहुत मुश्किल है कि उसे दोबारा चेचक हो जाए अगर चेचक से बच गया है तो। तो उन ऋषियों मुनियों ने देखा कि चेचक से वो व्यक्ति आसानी से बच रहा है जो व्यक्ति एक बार चेचक से बच चुका है। इसका मतलब इसका मतलब यह है कि शरीर में एक बार अगर आपके कोई रोग आता है और आप उस रोग से लड़ करके जीत जाते हैं तो आपके इम्यून सिस्टम को उस पर्टिकुलर रोग की पहचान हो जाती है, वो सीख जाता है कि इस रोग से लड़ना कैसे है। और अगर ऐसा इम्यून सिस्टम किसी भले व्यक्ति के शरीर में डाल दिया जाए तो वो उस व्यक्ति के अंदर भी प्रतिरोधक क्षमता उसी प्रकार की पैदा कर सकता है।
तो जरा देखिए, यहाँ लिखा है उन्होंने कि अगर सीमित संख्या में किसी व्यक्ति के शरीर में विषाणु का प्रवेश कराया जाए तो उसे प्राणघातक रोग नहीं होगा। तो लोग ऐसे ही करते थे। अब लोगों ने, इन लोगों ने करना क्या शुरू किया, जो चेचक का व्यक्ति होता था उसका कुछ पीक निकाल लेते थे, उसके शरीर से कुछ पीक निकाल करके किसी स्वस्थ मनुष्य के शरीर में डाल दिया जाता था। कुछ समय के लिए वो स्वस्थ मनुष्य भी बीमार पड़ जाता था और बीमार पड़ने के बाद वो उसी प्रतिरोधक क्षमता से ठीक भी हो जाता था जिस प्रतिरोधक क्षमता से उस रोगी के शरीर से लिया गया था वो। तो आपने देखा होगा जब कभी छोटे बच्चे को भी कोई किसी वैक्सीन का मतलब क्या है, वैक्सीन एक विशेष कृत्रिम रूप से आपके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। इसका मतलब आपके शरीर में एक कोड डाल दिया जाता है, एक कोड डाल दिया जाता है जो उस बीमारी से के विरुद्ध लड़ने के काम आता है जिसकी वो वैक्सीन है। जैसे पोलियो की अगर वैक्सीन है तो पोलियो से लड़ने वाली आपके अंदर प्रतिरोधक क्षमता डाल दी जाती है, नेचुरली हो तो आपके अंदर नेचुरली डेवलप हो, अगर नहीं है तो उसे डाल दिया जाता है जिससे कि आपको पोलियो नहीं होता है। तो इसी पर उन्होंने लिखा है कि अगर सीमित संख्या में किसी व्यक्ति के शरीर में विषाणु प्रवेश कराए जाएं तो उसे प्राणघातक रोग नहीं होगा, किंतु इसी प्रक्रिया में शरीर के भीतर मौजूद रोग प्रतिरोधक प्रणाली ने जो सूचनाओं को प्रोसेस करने वाली बड़ी इंटेलिजेंट व्यवस्था होती है सक्रिय हो जाती है और इस वायरस को आइडेंटिफाई कर लेती है। यानी एक बार अगर ये काम कर दिया जाए तो वो वायरस आइडेंटिफाई कर लिया जाता है और दोबारा वो वायरस अगर आपके शरीर में प्रवेश करेगा तो वो आपका नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। बात समझ गए? इस प्रकार से ये पॉइंट भी आप ऐड कर सकते हैं अपने। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पर ये स्लाइड थोड़ी गलत हो गई है, ये एक स्लाइड जो है भाई बीच में गलत हो गई है, इसको मैं ये पिछले सेशन की स्लाइड रह गई कॉपी इसमें, इसको मैं हटा देता हूँ, आप इसे नज़रअंदाज करिएगा। हाँ, अब यहाँ पर एक बड़ी बात यह है कि जब हमको मालूम है, जब हमको मालूम है कि इस तरीके से इम्यूनिटी को बढ़ाया जा सकता है, इम्यून सिस्टम का प्रयोग किसी रोग से लड़ने के लिए किया जा सकता है, तो क्या हमने प्राणघातक जो रोग हैं उनसे बचने के लिए इसका प्रयोग किया? निश्चित रूप से किया। फिर चाहे वो चेचक हो, पोलियो हो, मीजल्स हो या फिर दूसरे कोई भी रोग हो, बिल्कुल कारगर सिद्ध हुए हैं। और अगर हम इन सब चीज़ों का ध्यान रखें तो एक बात हमें और पता चलती है, जैसे फ्लू वगैरह है, फ्लू वगैरह का जो रोग है वो भी इसी तरीके से है। तो बात हमें ये पता चलती है कि अभी हाल ही में हम एक विशेष प्रकार के वायरस से भी जूझ रहे हैं, जिसका नाम है COVID nineteen novel corona virus, novel corona virus. अब ये नई चुनौती की तरह है और ये नया नवेला वायरस अत्यंत संक्रमणशील है, और संक्रमणशील तो है लेकिन इतना घातक नहीं है कि वो हमारे संपर्क में आने वाले हर मनुष्य के प्राण ले ले। लेकिन हर जगह तो हमसे यही कहा रहा था, मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग, ये करो वो करो। क्या सच में कोरोना वायरस होने से प्राण, क्या कोरोना वायरस सच में प्राण घातक है? हमें ये पता चलता है कि जिनके अंदर इससे लड़ने की क्षमता है उनके लिए तो प्राणघातक नहीं है। यानी हंड्रेड परसेंट ये हो जाने से आपका जान नहीं जाएगी, मतलब इससे बचने के उपाय हैं, मतलब इससे बचा जा सकता है। ये बहुत ज़्यादा प्राणघातक नहीं है। वैक्सीन की तलाश जारी है, लड़ाई चल रही है, लेकिन इस लड़ाई से बचने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हमें बाहर से, हमारा अंदर का जो सेनानी है वो इसके लिए पर्याप्त नहीं है, हमें बाहर से दूसरी सेना की सहायता लेनी पड़ेगी, हमें वैक्सीन खोजनी पड़ेगी। वैक्सीन को बाहर से शरीर में इम्यूनिटी सिस्टम को डेवलप करने के लिए भेजना, ये प्रक्रिया मालूम है क्या कहलाती है? ये प्रक्रिया कहलाती है acquired immune system. Immune system को एक्वायर करना, इसको एक्वायर्ड इम्यूनो सिस्टम बोलते हैं, एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम। और अगर हम कोरोना वायरस के बारे में बात करें तो हमारे पास में अभी एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम नहीं आया है। तो आप लोगों ने तमाम बार सोचा देखा होगा कि तमाम लोग जो है वो प्लेटलेट्स दान कर रहे हैं जिन लोगों को कोरोना हुआ था और वे ठीक हो गए थे। इसको हम लोग एक विशेष प्रकार की ये थेरेपी है जिसको कह सकते हैं कि प्लेटलेट ट्रांसफर प्लांट प्लांट करके ये थ्योरी जो है वो अपनाई जा रही है और दावा किया जा रहा है कि इससे जो है वो ठीक हो रहे हैं लोग। कई लोग कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, कई लोग कह रहे हैं कि हाँ ऐसा है, पर ऐसा संभव होता है अगर एक शरीर में आपको एक रोग से लड़ने की क्षमता विकसित हो जाती है तो दोबारा उस रोग से आप कई बार लड़ सकते हैं। तो ये जो कोरोना वायरस का जो बेलगाम घोड़ा है, इससे बचने के लिए भी हमको किसी न किसी एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम की जरूरत पड़ेगी, या फिर ऐसा व्यक्ति कारगर सिद्ध हो सकता है संभवतः जिसमें अभी वैज्ञानिकों को संशय है, जिस पर प्रयोग जारी हैं कि जो लोग कोरोना से ठीक हो चुके हों उनके अंदर की प्रतिरक्षा प्रणाली किसी स्वस्थ मनुष्य के अंदर डाल करके कोरोना वायरस का वैक्सीन तैयार किया जाए। तमाम प्रयास चल रहे हैं इस तरीके से। फिलहाल इससे बचने के दो तरीके हैं, दो प्लान हैं, दो तरीके हैं। प्लान ए, डिफेंसिव प्लान, जितना संभव हो सके बच कर रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और सैनिटाइजेशन का जो प्रयोग है वो करें। प्लान बी, ये भी डिफेंसिव है, किंतु उम्मीद ज़्यादा कि अगर हम संक्रमित हो जाएं तो हमें विश्वास रखना होगा अपने इम्यून सिस्टम को, इम्यून सिस्टम का विल पावर बढ़ाना होगा, उसे विश्वास दिलाना होगा, उसे हनुमान की तरह जगाना होगा कि तुम कर सकते हो, तुम परेशान ना हो। अगर किसी को भी कोरोना वायरस होता है तो उसे इस तरीके का भरोसा दिलाया जा सकता है कि ये कोई विशेष वायरस नहीं जिससे तुम्हारी जान चली जाएगी, तुम्हारा शरीर इसे डेवलप कर सकता है, जी सकते हो तुम इसमें। तो भरोसा, ये भी डिफेंसिव है। इसके अलावा कोई दूसरा तरीका अभी तक नहीं है। तो एक्वायर्ड इम्यूनो सिस्टम जो है वो अभी नहीं है, इसके लिए इन्नेट इम्यूनिटी सिस्टम पर ही पूरी तरीके की जिम्मेदारी है। तो इस इन्नेट इम्यूनिटी सिस्टम को आप इसी तरीके से डेवलप कर सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको। तो कुल मिलाकर के इम्यूनिटी जो है वो एक ऐसी चीज है जो हमारे जीवन को सुचारू रूप से चलाने में महत्वपूर्ण योगदान देती है, खासकर हमारे शरीर के जो दुश्मन, जो कि दुश्मन नहीं है परंतु हमारी नुकसान कर रहे हैं तो हमारा दुश्मन ही कहलाएंगे। लेकिन एक बात यहां सोचने की यह भी है कि जब इतना कुछ हमें जानकारी है, अच्छा ये इम्यून सिस्टम को नुकसान भी पहुंचता है, इम्यून सिस्टम को नुकसान पहुंचता है जब आप सिगरेट फूंकते हैं, इम्यून सिस्टम को नुकसान पहुंचता है जब आप अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं। इम्यून सिस्टम को नुकसान तब पहुंचता है जब आप बाहर की तली भुंजी चीजें और हार्ड फैट वाली, हाई फैट लेवल फैट की चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जंक फूड का प्रयोग करते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स का प्रयोग करते हैं, सॉफ्ट फूड का प्रयोग करते हैं। इससे आपका इम्यून सिस्टम डिस्ट्रॉय होता है। और जिस समय डिस्ट्रॉय कर रहे होते हैं हम, उस समय कभी सोचते हैं कि आगे चल करके ऐसा रोग भी आ सकता है जो हमारे इम्यून सिस्टम के शिथिल पड़ जाने पर हमारे शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। तो क्या हम बुद्धिजीवी इतने हैं कि अपने शरीर को मृत्यु के द्वार पर पहुंचा करके जीभ को अपने और अपने मन को खुश करने का प्रयास कर रहे हैं? शायद इस प्रकार से स्वाद के लिए और आनंद के लिए अपने इम्यून सिस्टम से दोगला व्यवहार ना करें और स्वयं को बचाएं और अपने इम्यून सिस्टम को बढ़ाएं। तो इस तरीके से कंक्लूजन करते हुए आप इसका जो है इस लेक्चर का अंत कर सकते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये इम्यूनिटी सिस्टम से संबंधित जो लेक्चर है वो समझ में आया होगा। इसका पीडीएफ मैं आप लोगों को टेलीग्राम में सेंड कर दूंगा। टेलीग्राम में जुड़ने के लिए दिए गए जो नंबर हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर आप संपर्क कर सकते हैं, या फिर शुरुआत में जो स्लाइड में आपके थंबनेल लगा हुआ है वहाँ के जो नंबर है उस पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यहाँ जो नंबर है इन नंबरों का प्रयोग व्हाट्सएप करने के लिए नहीं करिएगा। ये अगर आपको लगता है कि मेरी मेहनत आपके थोड़ी भी काम आ रही है और अगर आप सक्षम हैं, मूल बात यह है कि सक्षम है तो, अदरवाइज नहीं। अगर आप सक्षम हैं तो आप किसी प्रकार की राशि हमको इस नंबर पर, इस ये जो यहाँ पर दिए गए हैं, आप इस पर दान कर सकते हैं। ये नंबर है अकाउंट और ये तमाम प्रकार के यूपीआई पेमेंट्स हैं, आप इनमें से किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये आसान विधि है, ये थोड़ी कठिन विधि है, इसका प्रयोग कम करिए, इसका प्रयोग अधिक कर सकते हैं आप। आप सबके सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात करेंगे अगले लेक्चर में। नमस्कार, जय हिंद।